ओम गणेश, हर हर महादेव, हरिओम। karmkand by anand pathak में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और आज हम बात करने वाले हैं हर एक महीने में आने वाले ऐसे चार दिन जिसमें आप कोई भी सत्कर्म करते हो, जैसे तीर्थ स्नान हो गया, दान हो गया, जप हो गया, तप हो गया, यज्ञ हो गया, अनुष्ठान हो गया, ग्रहों की शांति के लिए, पितर दोष की शांति के लिए या पितरों को प्रसन्न करने के लिए, ये चार दिन ऐसे फिक्स है जो आप उस योग में कोई भी कार्य अच्छे करते हो तो वो सफल ही होते हैं। ये एक अलग बात होगी कि उस दिन कोई संयोग से अच्छा दिन या अच्छा मुहूर्त या अच्छा कोई त्योहार आ जाए तो वो सोने में सुगंधित मिश्र हो जाए, उतना उसका फल अधिक बढ़ता है। अन्यथा ये जो चार दिन होते हैं, इन चार दिन में किया हुआ कर्म अक्षय पुण्य फल देने वाला होता है और यह शास्त्रोक्त कथन है। तो ऐसे चार दिन कौन से हैं वो आज मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटे का चिन्ह दबाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो दिवस है वो है संक्रांति। हर महीने जब सूर्य भगवान किसी एक राशि में प्रवेश करते हैं उसे संक्रांति कहा जाता है। समक्रांति, एक समान जो क्रांति हो, और उसका अगर संक्षिप्त में विवरण करके बताऊं तो जैसे बारह राशि है, बारह महीने हैं, तो हर एक महीने की, मैं फिक्स नहीं बोल रहा हूं लेकिन अप्रोक्सीमेटली अधिकतर, जैसे मैंने ज्योतिष के विषय में वीडियो बनाए थे उसमें बताया था कि जो बारह महीनों में सूर्य भगवान बारह राशियों में एक एक बार जो प्रवेश करते हैं वह तारीख होती है चौदह या पंद्रह। हर महीने की चौदह या पंद्रह तारीख को ही संक्रांति होती है, जैसे मेष से लेकर मीन संक्रांति तक। तो वो जो sankranti kaal होता है, भगवान सूर्य एक राशि में से दूसरी राशि में जब प्रवेश करते हैं वो sankranti kaal होता है। और sankranti kaal में किया हुआ दान, किया हुआ जप, किया हुआ तप, किया हुआ यज्ञ, किया हुआ कोई भी शांति कर्म है वह सफल ही होता है और अधिक से अधिक फलम, और उसमें किए गए जो भी कर्म है वो अक्षय पुण्य फल देने वाले होते हैं और जो भी कर्म किए हैं उसमें पूर्णतया सफलता मिलती ही है। तो पहला दिन है जो हर महीने एक आता है वह है संक्रांति। उसके बाद हर सत्ताईस दिन में एक बार vyatipaat yog आता है, सत्ताईस या अट्ठाईस दिन में, तिथि कभी ज्यादा कभी कम होती है इसलिए मैं सत्ताईस या अट्ठाईस बोल रहा हूं, अन्यथा मान के चलिए हर महीने में एक बार vyatipaat yog आता है।
व्यतिपात योग में सेम उसी तरह है कि जिस भी प्रकार से सत्कर्म किए जाते हैं, दान हो, जप हो, तप हो, यज्ञ हो या आध्यात्मिक कोई भी कर्म उस दिन करते हैं, उसमें पूर्णतया सफलता मिलती ही है और जाने अनजाने में किए हुए पापों का विनाश हो जाता है। उसके बाद हर महीने आने वाली पूर्णिमा, और यह नारद पुराण में दिया हुआ है कि पूर्णिमा में खास करके पूर्णिमा के दिन अगर कोई यज्ञ करना है उसके लिए आपको कोई मुहूर्त आदि देखने की आवश्यकता नहीं होती है। ये नारद पुराण में है। कोई मुहूर्त का मतलब हो गया कोई भी मुहूर्त। तो पूर्णिमा के दिन जैसे जप तप दान आदि विशेष कर रूप से होते हैं, जैसे पौर्णमास्यम च संक्रांत, तो पूर्णिमा के दिन जैसे सत्यनारायण व्रत कथा करने से अधिक फल मिलता है, उसी तरह से सीतवासर पूर्णिमायम श्री ललिता सहस्त्र नाम जो रात्रि को चंद्रबिंब देखकर मानसिक पूजा करके उसका पाठ करने से, तो ऐसे जो तिथि है पूर्णिमा, उसमें ये सारे कर्म किए जाते हैं तो अधिक से अधिकम फलम, अधिक से भी अधिक फल प्राप्त होता है। और चौथी तिथि अमावस्या, जिसके देवता पितर स्वयं है, उस दिन किया हुआ तर्पण, उस दिन किया हुआ कोई भी ग्रहों का शांति कर्म, शांति विधान, उस दिन किया हुआ जैसे नारायण बलि श्राद्ध आदि कर्म है वह, उस दिन किया हुआ कोई भी यज्ञ है, एक मांगलिक यज्ञ को छोड़ के कोई भी यज्ञ अमावस्या में जैसे लघुरुद्र यज्ञ होता है, काल सर्प दोष आदि शांति होती है, पितरों के लिए नारायण बलि, नाग बलि या पंच बलि आदि का विधान भी कर सकते हैं और उस दिन किया हुआ कर्म भी बहुत ही फल देने वाला होता है और अवश्य ही वह सफल भी होता है। तो कहने का तात्पर्य है हर एक महीने के ये चार दिन है, इन चार दिनों में अवश्य अगर आप जब भी कोई जप, तप, दान, यज्ञ, कर्म कुछ भी करते हो तो वह अक्षय पुण्य देने वाले होते हैं और इसके लिए कोई मुहूर्त कुछ भी देखने की आवश्यकता नहीं होती है। आप अपनी स्थिति के अनुसार इन चार दिनों को पकड़ के चलिए। गरीबों को जैसे दान करना है, जब भी आपको समय मिले तीर्थों में आप स्नान कर सकते हो, जैसी आपकी परिस्थिति है उस प्रकार से, जैसे सत्यनारायण व्रत कथा हो गई या <clears throat> कोई भी अन्य कर्म हो गया या कोई भी अन्य पूजा व्रत आदि हो गई, इन चार दिनों में आप कर सकते हो या करवा सकते हो। तो हर एक महीने के ये चार दिन कभी मत भूलिएगा कि उसमें अवश्य सत्कर्म करने ही चाहिए। जैसे मैंने कहा sankranti kaal, व्यतिपात योग, पूर्णिमा तिथि और अमावस्या तिथि, ये है महीने के चार सबसे पवित्र और पुण्यमय दिन। अगर आपको यह विषय वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश, हर हर महादेव, जय सियाराम, जय हनुमान।